समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं वो वैक्सीन नहीं लगवाते, वो दुआ लगवाते हैं। कहाँ बिकती है, कितने की बिकती है, ये मतलब आप गलत हैं। इतने लोग मरते रहे, आपने इन्होंने नहीं बताया कि दुआ कैसे मिलेगी।
इनकी वजह से तो मर ही रहे।
जनता मुकदमे लगाती है, मुकदमे लगाती है, लगने दीजिए। मुकदमे किस पे नहीं लगे भैया? गांधी जी जेल गए, भगत सिंह तो फांसी पर चढ़ गए। दुआ को एक और बार थोड़ा और फेंक कर मारिए तेज से, कहीं सत्ता में आ जाए। साइंटिस्टों को छुट्टी पर भेज देंगे, दुआ खर खूब बिकती है। पांच दिन में तो सबूत मिटा के फेंक दिए जाते हैं।
फिर इस बात का है पेमेंट कहाँ से देंगे?
कहाँ गया उस समय की सुरक्षा व्यवस्था जब अपनी बहनों के सम्मान के लिए मरना पड़ रहा था?
मंत्री जी को धरना देना पड़ रहा, किसके खिलाफ धरना, किसके खिलाफ धरना दे रहे हैं?
इनके पास सिर्फ मुद्दे हैं हिंदू, मुस्लिम, तालिबान और पाकिस्तान।
भाई साहब इन पर पांच काम गिनवा दो, किसानों के लिए क्या करें, मैं बैठा।
नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आज हम आ पहुंचे हैं श्यामावली। श्यामावली इसलिए कहेंगे क्योंकि यहाँ श्याम जी ठहरा करते थे। धीरे धीरे बदलते वक्त के साथ इस जगह का नाम हो गया शामली। लेकिन आज हम यहाँ पर इसलिए आए हैं क्योंकि चुनावी कार्यक्रम है। कार्यक्रम दरअसल इसलिए है क्योंकि 2022 के विधानसभा चुनाव होने को है और सभी पार्टियां बड़ी तेजी के साथ तैयारी और रणनीति में जुटी हुई हैं। इसलिए आज हम जब शामली में मौजूद हैं तो हमारे साथ तमाम यहाँ के नेतागण मौजूद हैं, इसके साथ यहाँ की सम्मानित जनता भी मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाए सबके लिए। तो कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, उससे पहले मैं आपका परिचय करा देता हूं अपने सभी मेहमानों से। हमारे साथ विजेंद्र मलिक साहब होंगे, आम आदमी पार्टी से। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। निर्भय कुमार साहब है कांग्रेस से, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर अनुराग शर्मा जी हैं बीजेपी से हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सवित मलिक साहब हैं किसान नेता, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। इसके साथ ही चौधरी राशिद पहलवान जी हैं सपा से हैं, आप आपका बहुत बहुत स्वागत है। उमेश कुमार साहब हैं, आप आरएलडी से हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ ज्यादा लोग आए क्या? तालियां ज्यादा बज रही हैं। ठीक है, चैनपाल सिंह जी भी हैं बीएसपी से हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है साहब। पप्पू मलिक साहब हैं, आप किसान नेता हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो हमारे सभी नेता हमारे साथ मौजूद हैं, जनता सामने मौजूद है। एक एक पहले वर्जन लूंगा, एक एक सवाल के साथ पहले वर्जन लूंगा, उसके बाद मैं जनता के पास आऊंगा। आप अपने सवाल रखिएगा अपने नेताओं के सामने और उससे पहले नेताओं से बातचीत होगी। सबसे पहले जिनके पास सत्ता है, सत्ता की चाबी है, उनके पास पूरी खुमारी है, तो उनसे पूछेंगे कि भैया ये बताइए, चुनाव तो आ गए, साढ़े चार साल से ज़्यादा का समय बीत गया, आपको ऐसा क्यों लगता है कि जनता एक बार फिर आपको मौका देने जा रही है या दे सकती है? इसके लिए पांच पॉइंट में समझाइएगा कि आपने ये ये काम किया जिसके चलते आप दोबारा सत्ता में आने वाले हैं।
धन्यवाद। <clears throat> आज के सुंदर कार्यक्रम की एंकरिंग कर रहे हैं मेरे साथी और पैनल में बैठे तमाम साथियों का बहुत बहुत स्वागत मैं अपनी ओर से करता हूं। जैसा आपने पूछा कि चुनाव आ गए और सत्ता पक्ष होने के नाते भारतीय जनता पार्टी की और हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है। पहला सवाल आपने मुझसे किया, पांच बिंदु मैं आपको ऐसे बताता हूं। पहला बिंदु, किसी भी क्षेत्र का, किसी भी देश का, किसी भी समाज का उसकी संस्कृति सुरक्षा और सम्मान से होता है, क्योंकि भारतीय समाज के अंदर नारी को सबसे प्रधान माना गया है।
ये तो कांग्रेस वालों की बात है, आप क्यों बोल रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं अपनी बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ आपको, प्रधान माना गया है।
ठीक है,
और उस नारी के सम्मान और सुरक्षा का जो दायित्व Yogi जी के कंधों पे चार साल पहले, साढ़े चार साल पहले सरकार के मुखिया के रूप में आया, उस पर शत प्रतिशत भारतीय जनता पार्टी खरी उतरी है। दूसरी बात, भारत का सबसे बड़ा सूबा जिसकी जनसंख्या भी तेईस करोड़ के लगभग है, उस सूबे को कोरोना जैसी महामारी में Yogi जी के नेतृत्व में सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन का काम uttar pradesh में हुआ है। तीसरी बात, शिक्षा पे आप कहें, नए नए स्कूल, नई नई चिकित्सा में आप कहें, हमारे स्वयं के जनपद बिल्कुल हो रहा है, निश्चित हो रहा है।
स्वर्णिम विकास हो रहा है आपका कहने का, बताते रहिए आप।
चौथा बिंदु आप देखें, जितना आर्थिक स्तर पे आप व्यवसाय के स्तर से सोचें, उस स्तर पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार खरी उतरी है।
हाँ, यूपी टोक्यो बन गया, आगे बताइए।
टोक्यो टोक्यो आप व्यंग के तौर पे कहेंगे तो ना माने, क्योंकि आपकी जिम्मेदारी है कुछ ना कुछ कहना, लेकिन प्रदेश की जनता मानती है कि टोक्यो बना है भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि हो सकता है कुछ चीज़ें अभी भी बची हों, लेकिन भारतीय जनता पार्टी नहीं, मैंने अभी अभी मेरी बात पूरी कहाँ हुई है।
पांचवा बिंदु बचा है मतलब अभी, ठीक है, बताइए बताइए, पांचवें बिंदु पर आइए।
अगर आप मेरी पांचवा बिंदु मैंने आपको बताया, सुरक्षा, शिक्षा, चिकित्सा, महिला सम्मान और पांचवा बिंदु व्यापार, पांचों बिंदु मैंने
ठीक है, जब हम पश्चिमी uttar pradesh की तरफ आते हैं, इस बेल्ट की तरफ निकलते हैं और जब हम थोड़ी सी भी रिसर्च कर लें तो मालूम होता है कि किसान बेल्ट है, यहाँ किसान सबसे ज़्यादा है। आप पंजाब से लेकर यहाँ तक खींच लाइए, पूरी किसान बेल्ट नजर आती है। लेकिन बड़ी सोचने वाली बात है कि आपने पांच बिंदु बताए, आपने पांच एजेंडा बताए अपने, आपके इतनी करीब एक किसान नेता बैठा है, आपके एजेंडा में किसान ही नहीं है।
मैंने मैंने एजेंडा नहीं पूछा आपने,
आपने पांच बिंदु बताए, पांच बिंदु में से कहीं भी किसान था? बिल्कुल नहीं था। आपके इतनी करीब किसान बैठे हुए हैं, आपके एजेंडे में कहीं भी किसान नहीं।
केवल पांच, सुनिए सुनिए, पांच बिंदु,
पांच शुरुआत के पांच में कहीं पर भी किसान नहीं है आपके, शुरुआत के पांच में कहीं पर भी किसान नहीं है।
पांच बिंदुओं के आधार पे, पांच बिंदुओं के आधार पर पूरे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए हो गया आपका। अब मैं आम आदमी पार्टी पर आऊंगा। आप बिल्कुल नई पार्टी हैं, बिल्कुल यहाँ पर नई नई पार्टी है, इंट्रोडक्टरी फेज में है, इंट्रोडक्शन दे रहे हैं आप जनता के सामने। ठीक है, रुकिएगा रुकिएगा, इंट्रोडक्शन के फेज में है। आपके पास क्या कुछ है, आपके पिटारे में क्या कुछ है?
हमारे पिटारे में वो सारी आ, वो सारी चीज़ों का आ, हम पहले उनको सोल्व करने की कोशिश कर रहे हैं जो पिछले चौहत्तर साल में, देश की आज़ादी के चौहत्तर साल से लेके आज तक बनी हुई है। गरीब है, उसकी नंबर ऑफ परसेंटेज 80 परसेंट जो है गरीबी रेखा के नीचे है।
नहीं, समस्याएं तो सबको पता है, समस्याएं तो छोटे छोटे बालकों को भी पता होंगी, बुजुर्गों को भी पता है, सबको पता है। समाधान की बात करिए,
समाधान ये है कि जो वो 80 परसेंट गरीब रेखा के नीचे है उसको बेसिक नेसेसिटी उसकी उसकी बेसिक ज़रूरतें जो है सबसे पहले उनको सोल्व किया जाए।
कैसे? पार्टी फंड से कर देंगे क्या?
उसकी आ, देखिए, यूपी का जो बजट है वो भारी, बड़ा ही भारी भरकम बजट है, वो है साढ़े पाँच लाख करोड़। अगर हमें अभी मौका मिला दिल्ली में, दिल्ली की पॉपुलेशन है डॉक्यूमेंटेड अनडॉक्यूमेंटेड आज के टाइम में देखें तो अराउंड थ्री थ्री करोड़ अगर आज काउंटिंग करी जाए, वहाँ का बजट है सिक्सटी थाउजेंड करोड़।
दो करोड़।
दिल्ली में बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य और ट्रांसपोर्टेशन ये फ्री है। और आप
फ्री क्या होता है? फ्री क्या होता है? फ्री समझाइएगा थोड़ा, फ्री क्या होता है? हाँ, फ्री कैसे देते हैं आप? अपनी जेब से देते हैं, कैसे देते हैं मुफ्त?
मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसको, ये पूरी पांचों जो चीज़ें मैंने बताई है सिर्फ बाईस सौ करोड़ में कवर हो जाती है।
नहीं, ये फ्री कैसे देते हैं? फ्री का समझाइएगा थोड़ा सा।
मैं आ रहा हूँ ना उस पॉइंट पे। ये सारी की सारी साठ हज़ार करोड़ का जो दिल्ली का बजट है उसमें सिर्फ बाईस सौ करोड़ में सारी चीज़ें फ्री मिल जाती है उनको। फ्री इन द सेंस बिजली दो सौ यूनिट फ्री है दिल्ली में। हमने घोषणा कर दी है यूपी में कि तीन सौ,
मतलब आप जो कह रहे हैं साठ हजार करोड़ जिसकी आप बात कर रहे हैं, वो जनता ने टैक्स दिया होगा, वो आपके पास पैसा आया, उससे आप जनता को सुविधाएं मुहैया करा रहे हैं, ये कहना चाह रहे हैं।
मैं अपनी बात को कंप्लीट कर लूँ उस पॉइंट पे भी आता हूँ कि ये फ्री कैसे है, फ्री कैसे दिया जा सकता है। तीन सौ यूनिट तक हम ये नहीं कह रहे कि उसको अनलिमिटेड बिजली फ्री मिलेगी, लेकिन जो बेसिक ज़रूरतें हैं, जो उसकी जहाँ पे वो अपना, जहाँ पे उस डेवलपमेंट का बेस आधार उसका मजबूत होगा, जहाँ पे वो अपने आप को तैयार कर सके। तो जब साठ हज़ार करोड़ के बजट में से सिर्फ बाईस सौ करोड़ में पांचों चीज़ फ्री दी जा सकती है, तो यूपी की अगर आज के टाइम में
आपको नहीं लगता कि आप लोगों का तिरस्कार, आपको नहीं लगता आप जनता का तिरस्कार करते हैं जब आप कहते हैं कि आप उनको मुफ्त कुछ दे रहे हैं? मुफ्त कहाँ दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं? आप अपनी जेब से दे रहे हैं या अरविंद केजरीवाल जी अपनी जेब से दे रहे हैं?
आप मुझे कहने का मौका दोगे तो ही तो मैं पब्लिक पब्लिक इस बात को समझ पाएगी। यूपी की जनसंख्या है लगभग चौबीस करोड़ आज के टाइम में, आठ गुना दिल्ली से, दिल्ली की तीन करोड़, यहाँ की चौबीस करोड़। अगर दिल्ली के बजट से इसका कंपैरिजन किया जाए तो वो बैठता है sixty multiply eight, four lakh eighty crore. लेकिन यहाँ का बजट है उसका सेवेंटी थाउजेंड करोड़, उससे भी ज़्यादा, सत्तर हज़ार करोड़ उससे ज़्यादा। जब वो सारी चीज़, पाँचों चीज़ दिल्ली के बजट में फ्री की जा सकती है, यहाँ का बजट आठ गुणे से भी सत्तर हज़ार करोड़ ज़्यादा होने के बावजूद क्यों नहीं फ्री किया जा सकता?
ठीक है, आप फ्री की लॉलीपॉप के साथ मैदान में हैं। ठीक है, निर्भय कुमार जी के पास आएंगे। ठीक है, आपने तो कह दिया कि चालीस फीसदी जो टिकट है वो महिलाओं को देंगे। ठीक है, एक बात मैं हमेशा और कहता हूं कि प्रियंका गांधी जी जो हैं वो सबसे ज़्यादा कांग्रेस की इसकी इस समय सबसे ज़्यादा भीड़ जुटाऊ नेता है, उनका प्रभाव भी है, दिखता है, जमीन पर भी दिखता है। लेकिन आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा देर कर दी? अगर पांच सालों में प्रियंका गांधी जी एक्टिव रहती तो ज़्यादा फायदा हो सकता था, थोड़ी देर हुई है।
देखिए, राजनीति तो जहाँ तक हम पढ़े हैं उसमें भविष्यवाणी तो होती ही नहीं है कि कब आए कब गए। जब आए दुरुस्त आए हैं, आई हैं दीदी हमारी।
नहीं, वर्तमान और भूतकाल का बहुत फर्क पड़ता है, आप इतना समझिए।
हाँ, मैं बता रहा हूँ आपको कि जब दीदी आई हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको चुनाव, जब आपको 22 का जो चुनाव है तो वो नेता के ऊपर होता है कि वो कब आए, कोई किसी को फोर्सली नहीं ला।
हाँ, नहीं नहीं, ये फिर जनता ये समझेगी ना कि आप चुनाव को देखते हुए तुरंत यहाँ पर प्रकट हो गए, चुनाव के बाद आप रहेंगे कि नहीं रहेंगे।
नहीं नहीं, तुरंत मैं बता रहा हूँ,
हाँ,
सुनिए मैं बता रहा हूँ, ये आपको लगता है ना कि आप पूछ रहे हैं कि वो जल्द तुरंत आई हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि बहुत पहले से आई हैं। ठीक है, क्योंकि प्रभारी बहुत पहले से बनाई हैं और संगठन को लेके जो काम चल रहा था उसका प्रभाव आपको बनारस में जो भीड़ जुटी थी, यदि कार्यकर्ता बोले कि नहीं एक लाख जुटी थी या पचास हज़ार जुटी थी तो आप उसको गलत ठहरा सकते हैं, लेकिन पूरी मीडिया, पूरा अखबार और पूरा देश देखा कि वहाँ एक हुजूम जो जुटा था वह जो प्रियंका गांधी के मेहनत का ही कमाल था कि जो संगठन तैयार हुआ जो कमज़ोर हो चुका था।
ठीक है, राहुल गांधी जी जब पिछली दफा यहाँ से चुनाव लड़े थे तब कमजोर हो गया था, तो कमजोर कब हुआ था?
नहीं, देखिए वो कमज़ोर हुआ था क्योंकि हम पिछले तीस साल से आपको uttar pradesh में नहीं है सत्ता में।
मतलब राहुल गांधी इसको ताकत नहीं दे पाए थे, आप ये कहना चाह रहे हैं?
नहीं, राहुल गांधी से यहाँ से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि प्रभारी प्रियंका गांधी बनाई गई हैं।
नहीं, पिछली दफा दो लड़के आए थे, साथ पसंद है कहा था, साथ पसंद नहीं आया, ठीक है। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि राहुल गांधी जी सही से लीडरशिप नहीं कर पाए, ताकत नहीं दे पाए।
नहीं नहीं, ये आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ।
नहीं, आप ही ने कहा कि कमजोर हो गई थी, उसको ताकत देने के लिए आए हैं।
मैं ये कहा कि पिछले, देखिए सत्ता में एक व्यवहारिक बात है कि अगर आप सत्ता में रहेंगे तो आप, आपकी हर चीज़ें मजबूत होती है। मैंने देखा है दो हज़ार चौदह से पहले बीजेपी के कहीं कार्यालय नहीं थे,
ठीक है, सत्ता में रहते हैं तो मजबूत होते हैं, मतलब बीजेपी आपको मजबूत, आप बीजेपी को मजबूत पार्टी मानते हैं काफी।
कहीं भी। मैंने नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि जब आप सत्ता में हैं तो उसका किस तरह से आप प्रयोग करके आप चीज़ों को वो करते हैं।
ठीक है, सावित मलिक साहब हमारे साथ हैं। सावित मलिक साहब, इस समय अगर मैं पश्चिमी uttar pradesh की बात करूं तो सारे मुद्दे एक तरफ और किसानों का मुद्दा एक तरफ, ठीक है। सबसे बड़ी चीज उभर कर सामने आई है इस बार Kisan Andolan में, आप सबसे बड़ा चेहरा जो है अब किसान नजर आ रहा है। ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि आपके बाजू में बैठे हुए बीजेपी के अभी जो नेता थे वो कह रहे थे कि ठीक है, उनके एजेंडे में महिलाएं हैं, शिक्षा है, चिकित्सा है, हर चीज है, आपका जिक्र नहीं किया। आप ये नहीं नहीं
मान्यवर, आपने मेरी बात नहीं सुनी। आप केवल पांच बिंदुओं के ऊपर,
शुरू के पांच बिंदु में आपके किसान नहीं है, ठीक है,
ये तो रैंडमली कोई भी बिंदु उठाए जा सकते हैं।
आप इनका बिंदु नहीं उठा पाए जबकि आपके बाजू में बैठे हैं।
आप मेरी बात पूरे होना देते तभी तो मैं उठाता ना। इस सरकार, uttar pradesh सरकार की कम से कम पाँच सौ पाँच सौ योजनाएं हैं।
पांच बिंदु में नहीं है किसान।
पांच सौ में कहीं होंगे, कहीं चार सौ निन्यानवे में, पांच सौ में पड़े होंगे।
आप आप पार्टी किसी पा, विपक्ष की,
Shamli में गन्ना भुगतान हो गया, Shamli में गन्ना भुगतान हो गया,
सुनिए सुनिए, आप किसी पार्टी के प्रवक्ता की तरह बात ना करें।
तीन सौ छियानवे करोड़ बकाया है, तीन मिल है।
बिल्कुल, बहुत सही, बहुत देर से इंतजार कर रहा था कि ये बात कब बोली जाएगी। बहुत सही, बहुत सही बोला आपने, बहुत सही, बहुत सही।
आप अगर न्यूज एंकर की हैसियत से बात करेंगे तो ज्यादा सटीक है।
नहीं, सवाल ना पूछूं, माइक लो, माइक इनको पकड़ा देते हैं, माइक आप पकड़ लीजिए, लीजिए माइक आप पकड़ लीजिए, माइक आप पकड़ लीजिए, लीजिए माइक इनको पकड़ा देते हैं भैया, ठीक है, अब मैं इधर बैठ जाता हूँ, जवाबदेही आपकी है, सुनिश्चित करिए इसको, ठीक है।
पूछे सवाल, सवाल पूछे, लाइए मा, मा, माइक, नहीं नहीं, मा, माइक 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 आपके हाथ में रहे।
आगे बढ़ते हैं, सावित मलिक साहब हमारे साथ हैं। तो मैं ये बताना चाह रहा था कि पश्चिमी uttar pradesh में जो किसान हैं उनका वर्चस्व बड़ा है, आप एजेंडे में भी हैं, मुद्दों में भी हैं, तमाम विपक्षी पार्टियां तो आपको साधने की जुगत में लगी हुई हैं, लेकिन बीजेपी के साथ ट्यूनिंग नहीं बन पा रही, कारण क्या है?
कविंदर जी, ये सरकार जब विपक्ष में थी तो किसानों की सबसे हमदर्द सरकार थी और जो आज आरोप लगाते हैं, इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष 2012 में किसानों के मंच पे आए राजनाथ सिंह जी और उन्होंने तमाम आरोप सरकार के ऊपर लगाए और इन्होंने तमाम वादे किए। जब प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री थे गुजरात के 2011 में, उन्होंने कहा एमएसपी की गारंटी होनी चाहिए। और मैं आपको बता दूं, ग्यारहवां महीना चल रहा है, किसान सड़कों पर है, ये बातचीत करने को तैयार नहीं है। मीडिया के सामने कहते हैं हम बात करने को तैयार हैं, हम कहते हैं हम सड़कों पर बैठे हैं, ना हमारे पास कुंडी है ना दरवाजा है, आप आइए हमसे बात करिए। और अगर हमको कहते हैं कि हम बात करने के लिए जाएं तो हमारे लिए तो आपने कीले गाड़ी हैं, वो नुकीले तार लगाए हैं जो जानवरों के लिए प्रतिबंधित है, आपने सीमेंट की दीवार बनाई है। अरे ये अभी बैठे कोई कह दे, माननीय प्रधानमंत्री कह दे, गृह मंत्री कह दे, कृषि मंत्री कह दे कि मेरे दरवाजे खुले हैं, आप बात करने के लिए आ जाइए, हम सुबह उनके घर पहुंच जाएंगे। ये झूठ बोलने का काम करते हैं। मैं आपको बता दूं, आप पश्चिमी यूपी की जमीन पर हो, 2017 के चुनाव में प्रधानमंत्री जी ने यहाँ तमाम रैली की और 22 रैलियों में वादा किया था कि हम 14 दिन में गन्ने का भुगतान करेंगे। क्या ये झूठे प्रधानमंत्री नहीं है?
ठीक है, सरकार कहती रही कि हम संशोधन कर देंगे कानूनों में, एमएसपी को लेकर भी बातचीत करेंगे, लेकिन एक एक कमेंट करूंगा फिर आऊंगा मैं सब पर, फिर डिबेट खोलेंगे।
भारत की जनता को
हाँ,
कहा, आप इसमें बताइए कमियां क्या है। किसान संगठनों ने इनको 50 कमियां बताई, 18 से 22 कमियां इन्होंने मानी।
आपकी सुनते नहीं वो। ठीक है, आगे बढ़ता हूं। चौधरी साहब हमारे साथ हैं, ये बताइए समाजवादी पार्टी जो है, मैं देखिए खुलकर बात करूंगा, बिल्कुल भी किसी चीज में संकोच नहीं रहना चाहिए। समाजवादी पार्टी का अगर मैं गणितीय आंकड़ा देखूं, हम जैसे मीडिया में वाले जो लोग हैं एक गणित निकालते हैं, एक चार्ट निकालते हैं, आप लोग भी वही चार्ट निकालते हैं। आप देखते हैं कि जाति कितनी है, कौन सी जाति है, किसको साधना है, कौन से लोग हैं जिनको साधना है। ठीक है, इस बार आप यहाँ पर आरएलडी के साथ हैं, आरएलडी के साथ मिलकर अगर आप लड़ते हैं और जातिगत आंकड़ों पर मैं एक नजर फेराऊं तो डेढ़ लाख वोट तो आपका सीधा सीधा बनता नजर आ रहा है।
देखिए, मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो मैं किसान भाई जो सामने बैठे हैं इन्हें नमस्कार करना चाहता हूं और मंच पे जो सम्मानित साथी हैं इन्हें भी सलाम करना चाहता हूं। आरएलडी जो है एक बहुत अच्छी पार्टी है, इसके बहुत अच्छे विचार हैं।
नहीं नहीं, उनका गुणगान वो खुद कर लेंगे, आप सपा के बारे में बताइएगा। हाँ
सपा के बारे में आपने आरएलडी के बारे में पूछा ना?
नहीं नहीं, मैं सपा, आप अपनी पार्टी के बारे में बताइए।
नहीं नहीं, आपने कहा ना, आपने कहा ना, आप नहीं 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 नहीं, नहीं अभी तो स्टार्ट हुआ हूं मैं।
मैंने कहा कि समाजवादी पार्टी जो है, आप नाराज मत हो, आप शुरू में पहले सवाल से नाराज हैं, रुकिए। समाजवादी पार्टी जो है, ये बताइए, ठीक है, जाति गणित से हम देखें तो आपकी पार्टी जो है आगे बढ़ती नजर आ रही है, उसके बारे में बताइए।
हाँ, उसके बारे में ऐसा है कि हमारा और इनका गठबंधन है, पक्की बात है, और पश्चिम में हमारा भाईचारा कायम हो तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है। और रही बात आप भाईचारा, नहीं नहीं, भाईचारा कद बिगड़ा था हमारा।
भाईचारा बिगड़ा कब था? 2013 में।
हमारे इधर एक कहावत है कि बारह साल में कुर्डी के भी बाग बोर्ड जा। कुछ आदमियों ने ये हमारा भाईचारा खत्म करा दिया था। आज वही आदमी गांव में बढ़ने के लिए तरस रहे हैं और वो आदमी है बीजेपी वाले।
वो आदमी है बीजेपी वाले। तो हम जो पैदा हुए, हमारी सरपरस्ती की तो चौधरी चरण सिंह ने की, अजीत ने की, तो यहाँ का किसान भी खुशहाल था, यहाँ का व्यापारी भी खुशहाल था, यहाँ का जवान भी खुशहाल था, यहाँ का मजदूर भी खुशहाल था। लेकिन आज आज हमारा किसान सड़कों पे गर्मी में, धूप में, बरसात में 800 से ज़्यादा मर चुका। और कानून व्यवस्था की बात ऐसी है, हमारे बीजेपी के भाई ने बोला हाथरस में दलित लड़की मरती है और रात को फूकी जाती है तेल गेर के, जबकि हिंदू रीति रिवाज में रात को अग्नि नहीं दे सकते। ये कानून व्यवस्था है। रही बात व्यापारी की, व्यापारी के जी से पूछ के देखिए हालात क्या है। व्यापारी किसी को कहता नहीं, परेशान है।
ठीक है, आपकी जब सरकार थी तब सब कुछ बेहतर था, आप ये कहना चाहते हैं। ठीक है, आप ये बताइए, थोड़ा सा आपके ऊपर आरोप लगते रहते हैं कि आपकी जो पार्टी थी उसमें माफियाओं को बड़ा संरक्षण मिलता था, ये आरोप लगते हैं आप पर। मुख्तार अंसारी को आप कैसा व्यक्ति मानते हैं?
इससे बड़ा माफिया कौन होगा जो आठ किसानों को कुचलवा दे?
नहीं, मुख्तार अंसारी को आप कैसा मानते हैं?
और वो आपके यहाँ गिरे, आपके यहाँ गिरे मंत्री हो बीजेपी में।
मुख्तार अंसारी को आप कैसा मानते हैं? नहीं नहीं, मुख्तार मुख्तार अंसारी को आप कैसा मानते हैं?
नहीं, मुख्तार अंसारी तो हमारे सिंबल से लड़े ही नहीं, हमारी पार्टी में थे ही नहीं। बताइए आप।
तो फिर अखिलेश यादव क्यों कहते हैं कि मैंने मुख्तार अंसारी को पार्टी से बाहर निकाला, अपनी छवि अच्छी दिखाते हैं?
हाँ हाँ, ये बिल्कुल हमारे जो हमारे जो राष्ट्रीय नेता हैं अखिलेश यादव, सर्वे समाज की बात करते हैं और माफियों से दूर रहते हैं, क्राइम वालों से दूर रहते हैं।
हाँ, जब थे ही नहीं तो निकाला कैसे?
मुख्तार अंसारी को टिकट दिवाने के लिए कुछ नेता आगे आए थे, उन्होंने कहा था कि ऐसे नेता हमें नहीं चाहिए। आपको ये सवाल बीजेपी वालों से पूछना चाहिए। पूरे uttar pradesh में डेढ़ सौ मंत्री विधायक हिस्ट्री खोलो, हिस्ट्री सीटर है, क्राइम है, तीन सौ सात है, सब देखिए रिकॉर्ड में।
ठीक है ठीक है, एक बात बताइए, आप प्रदेश तक चले गए तो प्रदेश के बारे में ये बताइएगा जरा, आप जो आपके चाचा हैं शिवपाल सिंह यादव, वो आपसे अलग घूम रहे हैं, वो भी यात्रा निकाल रहे हैं, अभी तक आपके साथ तो आए नहीं है। आपको लगता है कि आधे टिकट सीट काटने का, टिकट काटने का काम कर देंगे आपका?
देखिए मेरी बात सुनिए आप, जिस हालात में प्रदेश में किसानों का अपमान हो रहा है, किसानों को मारा जा रहा है, हर आदमी परेशान है, तो इसमें यह है कि हम शिवपाल जी के लिए या राजभर जी के लिए किसी के लिए कुछ नहीं कह सकते। हमारे दरवाजे खुले हुए हैं छोटे दल के लिए, जो आना चाहता है वो आ जाइए, हम किसी को ना नहीं कर सकते।
छोटे दल किससे मानते हैं आप?
आ, आपने जिनका नाम लिया, आपने छोटे ही दल हैं, ये छोटे ही दल हैं।
अच्छा, छोटे दल हैं ये। कल तक तो शिवपाल सिंह यादव पार्टी के इतने बड़े चेहरा थे, आज छोटे दल वाले हो गए।
नहीं, वो जब तक हमारी पार्टी में थे बड़े चेहरा थे, उन्होंने अपनी पार्टी दूसरी बना ली, तो अपनी पार्टी को बढ़ाए।
ठीक है, उमेश कुमार जी हमारे साथ हैं, आप आरएलडी से हैं। ठीक है, ये बताइएगा, कि आरएलडी जो है इस बार खूब बढ़िया प्रभाव रखे हुए है, इधर पर shamli में उसका बड़ा प्रभाव नजर आ रहा है। ठीक है, बढ़िया है हर चीज़, आप सपा के साथ भी हैं। ये समझाने की कोशिश करिएगा कि आरएलडी जो है वो किनको साथ लेकर चल रही है? भारतीय किसान यूनियन को साथ लेकर चल रही है, संयुक्त किसान मोर्चा को साथ लेकर चल रही है, साथ किसको लेकर चल रही है?
मैं सबसे पहले तो अभी सभी का यहाँ पे जो है स्वागत धन्यवाद करता हूँ। आप यहाँ आए, किसानों के मुद्दे आपने उठाए, लेकिन मेरा एक जहन में एक सवाल रह जाएगा, मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा तो मेरे सवाल रह जाएंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, ये कृषि प्रधान देश है, इस बात को कोई इनकार नहीं कर सकता। हर पार्टी किसान को मसीहा बताती है। हमारी पार्टी किसान,
किसान नेता हमारे यहाँ के प्रधानमंत्री बने वो तो ठीक है। हाँ,
ठीक है, हमारे यहाँ किसान की स्थिति क्या है पूरे uttar pradesh में भी और पूरे भारत में, सारे आंकड़े जारी हो चुके कि किसान की आय uttar pradesh में पिछले चार वर्ष में,
साढ़े चार साल में स्थिति बिगड़ी है किसानों की।
मैं आपको आंकड़ा ही बता दूंगा, साढ़े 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 चार साल में किसान का कर्ज बढ़कर दुगना हो चुका है और उसकी आमदनी बहुत तेज़ी से घटी है।
साढ़े चार साल पहले तक सब कुछ ठीक था, आप ये कहना चाहते हैं?
साढ़े चार साल पहले कर्ज जो है लगभग पैंतीस से चालीस परसेंट था, आज सड़सठ परसेंट कर्ज है इनका।
साढ़े चार साल पहले गन्ना भुगतान समय पर होता था, सब कुछ ठीक था, साढ़े चार साल में स्थितियां जो है वो खराब होती चली गई।
साढ़े चार साल पहले मैं आपको याद दिला दूं, जब गन्ना भुगतान की समस्या पैदा हुई तो पाँच हज़ार करोड़ जो है अखिलेश जी ने अपने पास से देकर सीधा किसानों के खाते में भिजवाया था और गन्ना बकाया ख़त्म किया था। और अब आप मैंने मैं, मैंने
फिर आपने बीजेपी को वोट क्यों दिया? ठीक है, मैं वो आपकी बात कर रहा हूँ, यहाँ की जनता ने फिर बीजेपी को वोट कैसे दे दिया?
हाँ, जनता वोट दे सकते हैं, मैं क्यों दूंगा बीजेपी को?
नहीं, जनता ने कैसे बीजेपी को वोट दिया?
अब मैं आपको मैं बताऊं आपको, किसान किसान जो है, किसानों की हत्याएं सबके सामने है, किस तरह से उन्हें निर्ममता से मारा जा रहा है, किस तरह से बॉर्डर पर उनकी हत्याएं हो रही हैं। अब आप देख लीजिए, ये अखबार मैं नहीं छापता ना मैं इसका मालिक हूँ। किसान का जो है ये खाद, ये देखिए आप, किसान जो है ललितपुर में दो दिन तक लाइन में लगा रहा खाद की कमी से और लाइन में लगा लगा मर गया। ये आज का अखबार है। ये किसान की हालत uttar pradesh में है।
नहीं नहीं, किसान की हालत तो सच में दुर्भाग्यपूर्ण स्थितियां हैं। ये रोजाना जो, ठीक है, नहीं रोजाना जो किसानों की जो जिस तरीके से, हाँ
इसके अलावा देखिए, मैं अपनी बात पूरी कर लूँ। हमारे यहाँ का गन्ना बकाया भुगतान सबको पता है, ठीक है, गन्ना भुगतान यहाँ पर बकाया है।
आऊंगा, सब पर आऊंगा, हाँ हाँ,
अब आप जो है, मैं आपको बता दूं कि आपने कहा कि यहाँ पे डेढ़ लाख वोट आपका सीधे सीधे बनता है। आप डेढ़ लाख वोट नहीं बनता हमारा। हमारे से ये पूछिए, हमारे से बचता क्या है? जब आप दलित की लड़की की हत्या जो है उन्नाव में करेंगे, जब आप जो है हाथरस में दलित की लड़की को जलाएंगे, अब जब आप राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी वंदना कटारिया के सामने बीजेपी के लोग हरिद्वार में हॉकी खिलाड़ी के घर के सामने कपड़े निकाल कर नंगा नाच करेंगे, बिजनौर में हत्या करेंगे, देखिए बात सुनिए आप, तो दलित इनके साथ वोट क्यों देगा?
बाद में मंत्री जी भी पहुंचे थे उनके घर। हाँ
नई संसद बनेगी, नया संविधान बनेगा तो दलित अपना संविधान, अपना आरक्षण बचाएगा। दलित इनको एक वोट नहीं देगा, न गरीब ना किसान ना दलित।
ठीक है, ठीक है। अब चैनपाल सिंह जी हमारे साथ मौजूद हैं, ये बीएसपी से हैं, बसपा से हैं। ये बताइए, बसपा का कुछ समझ में नहीं आ रहा दरअसल कि चल क्या रहा है, पार्टी में एक्टिव नजर नहीं आ रहे। कांग्रेस आगे आगे बढ़कर सब कुछ जो इनकैश कर रही है, मुद्दों पर खेल रही है, सपा भी खेल रही है, लेकिन आप लोग कहीं सुस्त नजर आ रहे हैं, अभी तक खुलकर सामने नहीं आए।
देखिए, पहले तो सभी लोगों का और मंचासीन सभी आदरणीय लोगों का आदर सत्कार करते हुए, बहुजन समाज पार्टी एक कैडर की पार्टी है, अपने वो कैडर से चली हुई है।
तो भाई उसी कोर वोटर के सहारे आप रहेंगे?
नहीं, उसके साथ देखिए, दरकेगा नहीं, इस लोकतंत्र को जो बढ़ावा दिया जा रहा है, लोकतंत्र को असली बढ़ावा ही बहुजन समाज पार्टी दे रही है।
वो तो दरकता जा रहा है धीरे धीरे। हाँ
तो बहुजन समाज पार्टी जो लोकतंत्र से दूर पड़े हैं,
ऐसे लोकतंत्र को कैसे बढ़ावा देंगे? घर पर बैठे बैठे ट्विटर पर ट्वीट करते करते आपके नेताजी सड़कों पर नजर नहीं आती।
देखिए, ये आप कह रहे हैं, एक तरफ तो पुलिस सड़क पर उतरे पर डंडा बजा रही है,
तो अच्छा, पुलिस डंडा बजा रही है इसलिए डर के वजह से अंदर बैठी हुई है मायावती जी।
एक तरफ जो है कानून को जो है ये लोग अपने हाथ में लेकर गरीब लोगों पर डंडा चलाते हैं। तो बहन जी उस काम, बहन जी वो काम करती है जिससे कि अपना कार्यकर्ता भी सुरक्षित रहे और पार्टी भी सुरक्षित रहे।
तो बहन जी घर पर हैं। ये कैसा जवाब है, ये कैसा जवाब है कि कार्यकर्ता भी सुरक्षित रहे, पार्टी भी सुरक्षित रहे, इसलिए मायावती जी जो है वो घर पर है, बाहर नहीं निकल रही। तो जनता के मुद्दों की आवाज उठाएंगे कैसे?
देखिए, जनता की आवाज़ उठाने के लिए हम तैयार हैं। हमने मान्यवर कांशीराम और बहन जी ने उस सोई हुई कौम को भारत में जगाया है, उस लोकतंत्र को बताया कि तुम्हारे कितने अधिकार हैं।
अरे भाई साहब, दोबारा सो गई है, धीरे धीरे दरक रही है आपकी सीटें, कमजोर हो रही है आपकी पार्टी।
देखिए, हमारे पिछले आंकड़े उठा के देख लीजिए, हमारी पार्टी
पिछले आंकड़े उठाकर देखूंगा तो काफी विधायक कम हो गए आपके।
विधायक कम हुए, वो पार्टी का परसेंटेज बढ़ा है, पार्टी का वोट परसेंटेज हर
पहले तो आपको विधायक ही कम बने, उसके बाद आपने खुद ही विधायक निकाल दिए।
उसका एक रीजन है कि कांग्रेस का वोट बीजेपी को चला गया, हमारा वोट कहीं नहीं गया, हमारा वोट खिसकता नहीं, वो सारा बहन जी के साथ है, बहन जी के साथ
कौन सा वोट, कौन सा वोट बैंक है आपका?
हमारा जो पिचासी परसेंट वोट है, पिचासी परसेंट वोट यूपी में हमारा है।
कौन सा है? कौन सा है?
हमारे सारा बैकवर्ड है, सारा शेड्यूल कास्ट है, और जो गरीब लोग हैं,
अच्छा, आप जातिगत पार्टी, आप सीधे बोल रहे हैं जातिगत पार्टी है, जाति के आधार पर आप राजनीति करते हैं।
जो गरीब लोग हैं, जो गरीब लोग हैं।
आपने पहले तो पिछड़ा की बात करी, चलिए ठीक है, पप्पू मलिक साहब के पास आते हैं, काफी देर से आप इंतजार कर रहे थे। ठीक है पप्पू जी, ये बताइएगा, सभी नेताओं को तो सुन लिया आपने, ठीक है, आपका सबसे इधर से नंबर आया आपका, सभी को सुन लिया आपने। बीजेपी वाले बता रहे थे कि वो आपके बारे में सोचते हैं, समझते हैं, लेकिन आपके साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं बैठ पा रही उनकी, पहली चीज। दूसरी चीज यह है कि Kisan Andolan जो चल रहा है उसकी वजह से चुनाव में मेरी नजर में सबसे बड़ा मुद्दा है, पहला मुद्दा है टॉप प्रायोरिटी वाला, लेकिन इसके बावजूद बीजेपी के कानों में जूं नहीं रेंग रही है। वो आपको लेकर घोषणाएं डेली चल रही हैं, रोजाना कहीं ना कहीं, क्योंकि चुनावी शंखनाद तो बज चुका है, घोषणाएं चल रही हैं, सब कुछ हो रहा है, रैलियां चल रही हैं, आपको लेकर कुछ भी नहीं बोला जा रहा है।
भाई सबसे पहले सब पार्टियां बेईमान हैं।
यहाँ एक किसान मसीहा स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह हुए।
आरएलडी भी।
अगर ये मैं कुर्ता पहन रहा, ये चौधरी चरण सिंह जी की देन है। अगर मैं ये घड़ी बांध रहा, ये चौधरी चरण सिंह जी की देन है। मैं सैंडल पहन रहा है, उनकी देन है। आज पंजाब हो, हरियाणा हो, uttar pradesh हो, पूरे देश का किसान अगर जमींदारा खात्मा करा था तो वो चौधरी चरण सिंह ने करा था। आज उन्हें नमन है। और कोई पार्टी उनके लिए, किसानों के लिए कोई काम नहीं कर रही। जो वो दे गए थे बस वही है, और तो सब खा रही, बेईमानी पे उतर रही और तो सब पार्टियां। अब आगे की रणनीति जो है, अरे वो तो
ठीक है, चौधरी चरण सिंह साहब के अंदर जो चमक दिखती थी, जो तेज था, वो आप आजकल देख पाते हैं, Jayant choudhary साहब में देख पाते हैं? सच बताइएगा, आप बहुत ईमानदारी से जवाब दे रहे हैं।
क्या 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 क्वेश्चन?
मैंने कहा कि चौधरी चरण सिंह जी के अंदर जो तेज था, जो जोश था, जो उनके अंदर चमक थी, वो आप आज Jayant choudhary के अंदर देख पाते हैं?
देखिए जब देखिए देखिए जब किसानों की बात आई, किसान खुशहाल कब हुआ?
ईमानदारी से जवाब रहेगा।
किसानों को जमीन कौन देगा?
आप जलेबी बनाने लगे।
किसानों को जमीन कौन देगा? जमीनों के मालिक कौन बनाएगा किसानों को? तो वो स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह थे। लगातार फिर धीरे धीरे जो है अब किसानों के बहुत नेता आ गए उस सब बाद में, लेकिन कोई कुछ नहीं कर पाया जो चौधरी चरण सिंह किसानों के लिए कर गए।
ठीक है, किसानों के लिए जो चौधरी साहब कर गए वो कोई कुछ नहीं कर पाया। ठीक है, समाजवादी पार्टी को आप किसान के तौर पर कैसे आंकते हैं?
अभी मैंने पार्टियों के लिए क्या कहा? सभी पार्टियां, सभी पार्टियां किसानों के लिए
सभी चोर हैं। तो आप जिस पार्टी की यहाँ पर, आप जिस पार्टी की यहाँ पर प्रशंसा कर रहे हैं, वो पार्टी तो सपा के साथ चली गई। तो आप बताइए, आप कहीं दिग्भ्रमित तो नहीं हो रहे हैं कि ये हो क्या रहा है?
किस पार्टी मैं पार्टी की मैं किस किस पार्टी की प्रशंसा कर रहा? मैं मैं कह रहा कि स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह जो देखे किसानों।
ठीक है, आप आरएलडी के साथ भी नहीं है, दिल में बात यह है कि आरएलडी के साथ भी नहीं है। ठीक है, आप जनता के पास आएंगे, जनता में से किसी का भी कोई भी सवाल हो अपने नेता के लिए तो वो बोल सकता है। किसी के पास है कोई सवाल? ठीक है, चाचा ताऊ हमारे पास सबसे पहले आए हैं। जी ताऊ बताइए।
मैं कंवरपाल सभासद बणस से बोल रहा हूँ। और जो है अब गए इस भाजपा सरकार ने इतनी महंगाई अना दी, सब परेशान है, हर बेरोजगार परेशान, किसान परेशान। और ये जो सिलेंडर जो है हजार के पार, और जो है ये तेल जो है सौ के पार कर दिया। बस इतने परेशान है, बस क्या पूछो ज़्यादा।
ठीक है, जनता बुरी तरह से त्रस्त है, जनता त्राहिमाम कर रही है। और ये ऐसा नहीं, आपने कोरोना को लेकर भी आंकड़े बताए, कोरोना की पहली लहर, दूसरी लहर, आपने भी बड़े करीब से इस चीज को महसूस किया होगा कि जनता मर रही थी, त्राही त्राही कर रही थी ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए, लोग तड़प रहे थे, भाग रहे थे, सड़कों पर हाहाकार था। उसके बाद बेरोजगारी, महंगाई, तमाम मुद्दे हैं जिन पर आप कहीं ना कहीं बैकफुट में हैं।
देखिए, कोरोना जैसी महामारी क्योंकि पूरे दो साल के करीब होने को आ गए, आज भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में अपना प्रभाव छोड़ रही है, तो निश्चित रूप से उससे
जो व्यवस्थाएं थी उसको लेकर आपको घाटा होगा।
अव्यवस्था ना कहें आप इसको, आप अपने
ऑक्सीजन सिलेंडर जो नहीं मिला वो अव्यवस्था नहीं है, वो व्यवस्था है आपकी,
देखिए सुनिए, क्योंकि एक नई तरीके की समस्या से पूरी दुनिया ने सामना किया।
तो आप भी नहीं कर पाए फिर उस।
आप इटली एक ऐसा देश है जिसकी चिकित्सा सेवा पूरी दुनिया में दो नंबर पे है, और इटली कितना सा देश है, तेईस करोड़ की जनसंख्या का देश है। लाशें गिर रही थी चलते चलते, लेकिन हिंदुस्तान की आप उपलब्धि देखिए, अपनी वैक्सीन तैयार की प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश ने, और सौ करोड़ लोगों को इतने कम समय में वैक्सीन लगवा देना, अगर आप इसको उपलब्धि नहीं मानते हैं क्या कहेंगे?
चाइना ने भी तो लगवा दी,
चाइना ने सौ करोड़ लोगों को लगवा दी।
हाँ ऊपर लग गई उसके।
इतनी बड़ी प्रधानमंत्री की उपलब्धि है कि उसने अपने देश की जनता को अनदेखा करके विदेश को वैक्सीन देनी शुरू कर दी। दूसरी बात, शमशान घाट में कब्रिस्तान में जगह नहीं मिली, एक एक दो दो किलोमीटर तक लाशों की लाइन लग गई। गंगा जमुना उसका जीता जागता सबूत है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
नंगी लाशें बहती जा रही।
आप कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं विदेश में वैक्सीन भेज दी, आपको वैक्सीन लग गई,
आपको वैक्सीन जिस तरह यहाँ के लोग कुछ अपने पैसों से लगवा रहे, कुछ वैसे लगवा रहे, सुनसान मैंने नहीं लगवाई ना, लगवाई नहीं।
आपने कैसे लगवाई? आपने लगवा ली? आपने वैक्सीन नहीं लगवाई अभी तक?
ठीक है, इनकी उपलब्धि इतनी बढ़िया है।
आपने अखिलेश यादव जी का जो यू टर्न वाला बयान था वो नहीं सुना शायद।
क्या बयान था?
उन्होंने बाद में कह दिया है कि ये सरकार की वैक्सीन है, लगवा लो। उन्होंने भी लगवा ली, नेताजी ने भी लगवा ली, आपने नहीं लगवाई।
नहीं, मैं मैं फिर मैं नहीं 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 मैं आपको बता दूं, आप
आप पहले वाले बयान पर ही अटके हुए हैं कि बीजेपी की वैक्सीन है। हाँ, आप वैक्सीन ना लगवा के दरअसल खतरा पैदा कर रहे हैं। आपको पता है, आप वैक्सीन नहीं लगाए हैं तो आप कहीं ना कहीं एक चेन है, उसका आप साथ हैं उस चेन के, जो कहीं ना कहीं वायरस को फैला रही है। आपने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई? ये बड़ा एक सुरक्षा वाला मुद्दा भी है यहाँ पर। हाँ,
पहली तो बात यह है कि मैं आपके दुआ से जनता के आशीर्वाद से फिट हूँ, मुझे उसकी जरूरत नहीं पड़ी, मुझ,
मतलब समाजवादी के नेता कह रहे हैं कि ठीक है मुझे जरूरत नहीं है, दुआ से काम चल रहा है मेरा।
मुझे जरूरत नहीं पड़ी। हाँ हाँ हाँ, दुआ सबसे बड़ी चीज होती है।
तो फिर आप क्यों परेशान है कि विदेश भेज दिया? आप कहिए दुआ बांट देते,
नहीं नहीं नहीं, हम परेशान इसलिए हैं कि हमारे चाहने वाले मर गए, हमारे एक ही शहर के बहुत कोरोना में मर गए।
मर कैसे गए? दुआ नहीं काम करी, दुआ नहीं चली वहां पर,
नहीं, दुआ तो चली, दुआ से ही तो बचे,
दुआ से बच गए। अभी आप कह रहे हैं मर गए,
नहीं नहीं, दुआ से ही तो बचे, बीजेपी वाले मरे। हाँ, मैं बताना चाह रहा हूँ, आप सुन ही नहीं रहे। हमारे पूर्व
मतलब इनका कहने का मतलब है कि समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं वो वैक्सीन नहीं लगवाते, वो दुआ लगवाते हैं। कहाँ बिकती है, कितने की बिकती है, ये बताइए।
नहीं नहीं, वो तो अगर
नहीं, बड़ी दिलचस्प बात है, ये बड़ी दिलचस्प बात है कि आप कह रहे हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से कि हमें दुआ काम करती है, वैक्सीन काम नहीं करती। तो आप इसका फॉर्मूला इनको भी बता देते, ये भी बच जाते बेचारे।
दुआ दुआ दुआ
आप हमको भी बता दीजिए, अन्य पार्टी के जो लोग हैं उनको भी बता दीजिए, ये फॉर्मूला कहाँ है? समाजवादी पार्टी कार्यालय में कहाँ पर बैठ के ये बनाया जाता है दुआ का फॉर्मूला?
नहीं नहीं, पार्टी कार्यालय में दुआ नहीं बनाई जाती, वहां बनाई जाती है भगवान के घर, अल्लाह के घर। आप सुबह शाम जाइए, दुआ करिए,
ठीक है, फिर आप इतना परेशान क्यों हो गए कि इन्होंने विदेशों में वैक्सीन भेज दी, विदेशों में वैक्सीन भेज दी, सब भिजवा दो, सब भिजवा दो, सब भिजवा दो।
समझ रहे? हमारे पार्टी का नहीं नहीं, इनकी उपलब्धि बता रहा हूं मैं, सब भिजवा दी मुल्कों में, और वहां से आंकड़े, वहां से आंकड़े लाके उन्हें अच्छाई
आप दुआ का फॉर्मूला बताओ, इन्हें भी बताओ, हमें भी बताते। इतने लोग मर गए, इतने मतलब आप, मतलब आप गलत हैं, इतने लोग मरते रहे, आपने इन्होंने नहीं बताया कि दुआ कैसे मिलेगी, नहीं बताएंगे रे।
नहीं, इन्हें क्या बताते हम, इन्हें क्या बताते हम?
इनकी वजह से तो मरी रहे हिंदुस्तान में, देख
नहीं,
सुन लीजिए, मारे में और इनमें यही अंतर है कि जो इन्होंने कोरोना लगा कर यहाँ इमरजेंसी लगा रखी और जो सड़कों पर जनता नहीं उतरन दे रहे, हमारी बहन जी सी उससे फॉलो करती है कि इन्होंने एक प्रकार से इमरजेंसी लगाई है, अगर जनता उतरती है तो उस पर मुकदमे लगाते हैं और पीठ।
आप घबराए बहुत हैं, आप घबराए बहुत नजर आ रहे हैं। जनता मुकदमे लगाती है, मुकदमे लगाती है, लगने दीजिए। मुकदमे किस पे नहीं लगे भैया? गांधी जी जेल गए, भगत सिंह तो फांसी पर चढ़ गए, इस देश का ये रहा है, आप क्यों घबरा रहे हैं? हाँ हाँ।
पे लगे हमारे जैसा
अच्छा, एक चीज और, एक और चीज दिलचस्प है कि समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि दुआ से काम चल गया, वैक्सीन नहीं लगवानी पड़ी। दुआ को एक और बार थोड़ा और फेंक कर मारिए तेज से, कहीं सत्ता में आ जाए।
नहीं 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 नहीं, दुआ का मतलब ये है, हाँ सीमित दायरा है।
दुआ का एक सीमित दायरा है, जितना वैक्सीन काम करती है उतनी दुआ काम करती
अल्लाह और भगवान इंशाअल्लाह आपके चाहेगा।
है। भगवानों पर क्यों जा रहे हैं आप? आप दुआ
नहीं नहीं, दुआ वहीं से तो होती है, आपको बताया नहीं किसी ने, आप थोड़ा ही दे देंगे मुझे, आप नहीं देंगे मुझे, अगर देगा तो ऊपर ला देगा, उसके लिए हमें मांगना पड़ेगा।
जवाब देता हूं आप। ठीक है, समाजवादी पार्टी के नेताजी ने जो कहा है उसको लेकर मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर इनकी सरकार बनी तो साइंटिस्टों को छुट्टी पर भेज दिया जाएगा, क्योंकि दुआ बढ़ती है। ठीक है, चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलिए ठीक है। नहीं नहीं, ये ये गंभीर मुद्दा था इसलिए मैं उस पर रहा, गंभीर मुद्दा है जी।
पूछ रहे हम कुछ नहीं पूछ रहे यहाँ। यहाँ केवल किसान और जवान का नारा पूछ रहे, जो लोग रह रहे किसान नारा। आपको बताऊं, ये जो देश का प्रधानमंत्री है, जो हमारा दाता बैठा, जिसे हम भगवान कहे, जिसे हम कहते हैं अन्नदाता है, हमारा बाप है, इस देश को अगर इसी आधार पर जुका चलाई सात साल तक, सात साल तक आपको बताऊं इसकी समस्या क्या है। इसने 2014 में जनता का क्या कहता बाईस में दुगनी आय हो जाएगी, गन्ने का भाव सवा तीन सौ का भाव था, अगर इसने अपनी माँ का दूध पिया साढ़े छह सौ का भाव बैठा है बाईस में। दूसरी बात है लखीमपुर खीरी जैसे किसान कुचले, इस प्रधानमंत्री यू काम है, सवा सौ करोड़ जनता पूछ रही, उसका जवाब दो, उन पर उनका क्या अत्याचार था।
नहीं देखिए, आप गुस्से को समझ पा रहे हैं कि कितना गुस्सा है जनता में आपके खिलाफ। हाँ,
देखिए, जो हमारे किसान साथी अपनी बात कह रहे हैं, उनकी बात बिल्कुल कहीं ना कहीं, जैसे लखीमपुर खीरी की घटना का हमारे भाई ने उदाहरण दिया, उसमें लड़का मंत्री का जेल में है।
पांच दिन बाद,
देखिए, किसी किसी
पांच दिन में तो सबूत मिटा के, पांच दिन में तो सबूत मिटा के फेंक दिए जाते हैं जी। हाँ, एक
देखिए आप
नहीं, मैं बिल्कुल, मैं बिल्कुल बिल्कुल हाँ, नहीं नहीं, मैं कैसे करूंगा, आप रुकिए, आप रुकिए, आप रुकिए, मैं कैसे करूंगा आप,
सर, सरकार ने मंत्री के बेटे पे कार्रवाई की, एफआईआर दर्ज हुई और जेल में
अरे आप मुझे मत बताइए, आप रुकिए, आप बैठिए। हाँ
और जेल में है। रही बात पाँच दिन की कि किसी भी, क्योंकि सीधे जो भी अधिकारी हैं उनको दिशा निर्देश जुड़े हुए लोगों के जहां भी हैं
ठीक है, हाँ
जो उस जांच को कर रहा था वो बहुत ईमानदार अधिकारी था, डीआईजी उपेंद्र अग्रवाल, उसका ट्रांसफर कर दिया है। ये जांच को दबाना चाहते हैं।
देखिए,
और मंत्री के ऊपर
हाँ हाँ,
ये तो ये, ये तो
120 बी का मुकदमा है, मंत्री खुद हत्यारा है, तो ये मंत्री को क्यों नहीं हटाते? जब तक मंत्री नहीं हटेगा जब तक किसान को न्याय नहीं मिलेगा।
ये ये आप, आप बड़ा फंसे हुए हैं। ये एक बात बताइए, एक बात बताइए, हर किसी को ये बात पता होगी कि अगर कोई अपराधी है, अगर किसी को मान लीजिए आपने जेल में बंद करवा दिया उसे, लेकिन उसका पिता जो है वो अभी राज्य मंत्री बनकर बैठा हुआ है, कैसे निष्पक्ष जांच हो जाएगी?
अब आप एक बात बताएं कि अगर, अगर मान के चले आप किसी व्यक्ति का कत्ल करके जाते हैं घर, सजा आपको मिलनी चाहिए, आपके पिता को मिलनी चाहिए,
निष्पक्ष जांच हो जाएगी? 120 बी का मुकदमा है कि नहीं है?
सजा आपको मिलनी चाहिए,
आपको ठीक है, ठीक है, एक नैतिक आधार पर बता दीजिए, आपको मंत्री को कैबिनेट में रखने की जरूरत है?
वो जांच का विषय है।
नैतिक के आधार पर हटाइए।
Kisan Andolan में क्यों कहते हैं कि
और मंत्री जी की वीडियो वायरल हुई या तो समझ समझ जाओ, वरना हम सही कर देंगे।
ठीक है, हाँ।
भारत में जो बनारस है वो देश की सांस्कृतिक नगरी बोली जाती है और वहाँ पे हर गली में आपको एक मंदिर मिलेगा, हर घर में मिलेगा। और उन्होंने कॉरिडोर के नाम पे इतने मंदिर तोड़े हैं जिसके आपके अवशेष आपको मुगल भी शर्मा जाएंगे, इनके आपके जितने मंदिर के अवशेष वहाँ तोड़े मिलेंगे आपको। दूसरी बात, इन्होंने कहा कि महिलाओं के लिए, आप बताइए कि जब पंडित जवाहरलाल पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जब आपको हिंदू कोड भी लाया, सबसे ज़्यादा विरोध कौन किया देश में? इन, इन लोगों ने किया, महिलाओं को सशक्त करने के लिए। जो महिलाओं के सम्मान का बात है, तैंतीस परसेंट आरक्षण कांग्रेस ने दिया। पंचायती राज में सुनिए, तैंतीस परसेंट आपको पंचायती राज में आपको कांग्रेस ने दिया। आज जबकि आज आज जबकि प्रियंका गांधी ने भारत भारतीय राजनीति में,
अरे मान्यवर, सभी से हाथ जोड़कर कहना है कि पता है चुनाव है और जनता आपके सामने, आप विराजमान हैं और नेता आपके सामने झोली फैला बैठे हैं। ठीक है, ठीक है, दिखाइएगा। हाँ,
तो मैं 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 आपसे कह रहा हूं,
ये झूठ बोलना तो काम ही है, और क्या है। हाँ,
जो चालीस जो चालीस परसेंट जो प्रियंका गांधी ने जो महिलाओं को चालीस,
अब इनके, अब इनके पास किसानों के लिए कुछ है नहीं तो क्या कहेंगे बताइए आप।
नहीं, नहीं, आप समझिए, आप।
हाँ,
मैंने किसानों की बात कर रहे हैं आप ना, आपको दो हज़ार नौ में दो हज़ार नौ में किसानों की कांग्रेस ने ही कर्जा माफ किया था, किसानों का कर्जा माफ कांग्रेस ने किया था। और पश्चिमी uttar pradesh का जब पूरे देश के कहाँ 2009 के बाद ही तो फिर हम चुनाव जीते।
तो आपको हटा क्यों दिया फिर सत्ता से इन लोगों ने?
किसान जो मांग कर रहे हैं कि हमको एमएसपी पे मतलब धान हमारा बिकना चाहिए, हमारा अनाज बिकना चाहिए।
तो आप मैनिफेस्टो में ले आइए इसको कि हाँ ठीक है हम करेंगे।
मैं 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 हाँ मैं आपको कह रहा हूँ, ये आएगा इस बार आपको मैनिफेस्टो में।
हाँ
और मैं आपसे कहता हूँ कि यदि पूंजीपतियों का पार्लेजी पाँच रुपया में चार पाँच रुपया का पार्लेजी चार रुपया में नहीं बिक सकता, तो आपको किसानों का भी धान जो है एमएसपी के नीचे नहीं बिकना चाहिए। मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ।
ठीक है, तो ये खुल के साफ हो गया। ये सीधे तौर पर कह रहे हैं कि हम गारंटी देते हैं, अपने मैनिफेस्टो में देते हैं कि अगर हमारी सरकार आ गई तो हम एमएसपी भी लागू कर देंगे, उस पर कानून भी बना देंगे।
देखिए देखिए नेताओं का काम हो वादा करने, प्रवक्ता है, प्रवक्ता है, बोलते रहेंगे, वादे करते रहेंगे, लेकिन कभी किसी नेता का वादा खरा नहीं उतरता। मैं आपसे एक डिमांड कर रहा Shamli में, यहाँ से करोड़ों अरबों से हमारा जिला हॉस्पिटल तैयार है, उसमें यहाँ अभी तक एक भी डॉक्टर नहीं है। बीजेपी के प्रवक्ता से पूछिए कि जब वो यहाँ पे करोड़ों अरबों रुपए Shamli में लग गया हॉस्पिटल में, तो डॉक्टर क्यों नहीं है?
ठीक है, तो करोड़ों अरबों रुपए तो लग गया, लेकिन जिला अस्पताल में डॉक्टर नहीं है। ठीक है, हाँ बताइए।
इन्होंने भाजपा वाले प्रवक्ता बैठे, इन्हें मैं साफ कहना चाहूँ, पंद्रह लाख रुपए कहाँ है खाते में, दो करोड़ नौकरी कहाँ ना ढीला ना कुछ नहीं, जवाब देकर दिखाओ पंद्रह करोड़ लाख कहाँ है खाते में।
ठीक है, चलिए ठीक है, और कोई है? कोई और है? हाँ
हाँ जी, मेरा भाजपा के जो प्रवक्ता है इनसे कहना है, हमारे विधानमंडल दल के नेता रहे एमपी रहे हुकुम सिंह जी, उन्होंने सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट की बात की थी 2001 में, और बी
सारे सवाल सुनिएगा, सबके जवाब लूंगा अभी। हाँ
बीजेपी का सबसे बड़ा वोट बैंक अति पिछड़ा वर्ग है, आज भी है, उनके साथ सबसे ज्यादा धोखा देने का काम बीजेपी वालों ने किया। उस सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट का क्या हुआ?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, आपने सुन लिए सवाल, आपने सुन लिए, अब इन सवालों का जवाब दीजिए। सबसे पहले तो एक युवा का जवाब दीजिएगा, वो कह रहा है मेरे पंद्रह लाख रुपए कहाँ है, दो करोड़ जो नौकरियों का वादा किया था वो कहाँ है?
देखिए, मेरे छोटे भाई ने सवाल रखा पंद्रह लाख का और दो करोड़ की नौकरी का, क्योंकि दो पंद्रह लाख ऐसा कोई माध्यम नहीं है कि कहीं से उड़ के आएंगे और आपके खाते में नगद।
तालियां, तालियां, तालियां होनी चाहिए। ठीक है, हाँ हाँ हाँ, रुकिए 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 रुकिए, ठीक है ठीक है।
और किसी ने नहीं कहा कि पंद्रह लाख आपके खाते में आएंगे। पंद्रह लाख से मतलब है कि आपको वो अवसर।
भाई वीडियो ये भी है कि आलू से सोना बनता है,
नहीं, वो पूरा वीडियो नहीं है।
तो फिर ये भी पूरा वीडियो नहीं है। हाँ रुकिए,
अब मैं यही कह रहा हूं कि एडिटेड वीडियो को चला के जो
नहीं नहीं, दो करोड़ नौकरी पर आ जाइए, दो करोड़ नौकरी क्यों नहीं दे पाया?
दो करोड़ नौकरी की बात जो है, ढाई साल पिछले पूरे के पूरे प्रदेश ने बीमारी में झेले हैं कोरोना की। जितना सरकार से जितना सरकार से अधिकतम प्रयास नौकरी का हो सकता था वो हुआ है। रही
ठीक है ठीक है, पकौड़े तलने की आपने बढ़िया बताई थी, एक व्यवसाय बताया था आपने।
देखिए सुनिए, व्यवसाय पढ़ना भी पड़ेगा, व्यापार भी करना।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है भैया, इन्होंने खुल के कह दिया कि अगर नौकरी चाहिए तो पढ़ना भी पड़ेगा। ठीक है ताऊ बैठ जाइए। इन्होंने कह दिया कि भैया पढ़ना भी पड़ेगा, ठीक है पढ़ना पड़ेगा। पहले क्यों नहीं बोला कि पढ़ना भी पड़ेगा?
ये नहीं, पढ़ के ही तो नौकरी मिलेगी। नौकरी
पहले सीधे नौकरी नौकरी नौकरी, अब कह रहे हैं कि पहले पढ़ लो, स्किल ले आओ तब नौकरी। जी साहब साहब कुछ कह रहे हैं। हाँ
देखो, हमारे उत्तर पर
भैया आपके ही किसान नेता बोल रहे हैं, थोड़ा सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुनने की भी क्षमता रखिए आप लोग। ठीक है,
हमारे uttar pradesh में, पश्चिमी uttar pradesh में जो सबसे बड़े मुद्दे हैं वो मुद्दा है गन्ने का भुगतान, गन्ने का रेट, आवारा पशु और बिजली। और मैं आपको बताऊं, यहाँ का आदमी वोट क्यों नहीं देगा? जो सीमेंट का कट्टा एक सौ अस्सी रुपये का आता था वो चार सौ दस रुपये का आ रहा है। जो ट्राली रेत की पंद्रह सौ रुपये की आती थी छः हज़ार रुपये की आ रही है। हमारे देश में जो कर्ज था पचपन लाख करोड़ का था, आज एक लाख आठ हजार करोड़ का देश के ऊपर कर्ज है। जो बेरोजगारी जो जो बेरोजगारी दर दो परसेंट थी वो बाईस परसेंट से ऊपर हो गई है।
ठीक है साबित साहब, 2022 में पलट दीजिएगा।
तो एक बात बताइए, क्यों इसको वोट देंगे हम? और इन्होंने हमसे वादा किया था कि 2022 में आपकी आय दुगनी करेंगे। मैं पूरी बीजेपी को चैलेंज करता हूं, एक आदमी बता दे कि आप हमारी आय कैसे दुगनी करेंगे। हमारी आय इनकी सरकार में अड़तीस से चालीस परसेंट माइनस में चली गई।
ठीक है, आप ही पर आ रहा हूं चौधरी साहब, लेकिन उससे पहले एक बात पूछना चाहूंगा। आपने कहा कि 2022 में 2022 में आप इनको वोट नहीं देने जा रहे, ठीक है, साफ है, किसको देने जा रहे हैं?
हम जो भी बीजेपी को हराएगा उसको वोट देंगे। वो
कौन हराएगा आपकी नजर में? कौन हराएगा? कौन हराने जा रहा है?
संयुक्त किसान मोर्चे का आह्वान है, जब तक बीजेपी कानून वापस नहीं लेगी, एमएसपी की गारंटी नहीं देगी और हमारी बातें नहीं मानेगी, जहां भी चुनाव होगा जो भी बीजेपी को हराएगा उसको वोट देंगे।
अगर इन्होंने आखिरी वक्त पर वादे पूरे कर दिए, कुछ भी दे दिया किसानों को, तो आप तो फिर फंस गए भैया, अधर में लटक गए आप।
नहीं नहीं, इनकी बड़ी अच्छी बात है। हमारे किसान जो नेता हैं वो पिछले एक साल से प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये निकम्मी सरकार इनसे बात करने को तैयार ही नहीं है। हम कद किसान के विरोध में हैं। बढ़िया है किसान की बात हो जाए, हमें दो
ठीक है, एक और चीज, एक और चीज है कि अखिलेश यादव जो है उधर अवध क्षेत्र में, पूर्वांचल क्षेत्र में तो घूम रहे हैं, यहाँ पर आए? यहाँ पर आए?
यहाँ अभी हाँ, यहाँ आए तो मैं
मैं पूछना चाहता हूँ।
सहारनपुर में आए थे अभी।
ठीक है, हाँ,
बताऊंगा ना अभी। अभी हमारे यहाँ सहारनपुर में तीतरो आए, बहुत बड़ी सभा हुई। अगली ग्यारह तारीख को बुढ़ाने आ रहे, वो सब जगह घूम रहे हैं, सब जगह घूमने का काम है। और जहाँ भी
किसानों को आप कुछ देंगे या सिर्फ आरएलडी के भरोसे हैं?
किसानों को सबसे ज्यादा पिछली समाजवादी में यहाँ किसान है, हमने दिया और आगे भी देंगे।
ठीक है, इस पर जरा, इस पर जरा मैं पूछना चाहूंगा क्योंकि मैं उत्सुक हूं इस चीज को जानने के लिए। ठीक है, तो ये बताइएगा कि ये कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी ने जब इनकी सरकार थी 2017 से पहले तो इन्होंने किसानों को खूब दिया, हुआ ऐसा?
ऐसा है जी, हमें तो किसान का हमें तो नहीं पता चैन।
ये अभी वही है, किसान वही बैठा है, गन्ना भुगतान हो नहीं रहा, समस्याएं वही की वही है, जस की तस है।
गन्ना मंत्री हमारे क्षेत्र से आते हैं और गांव में जाने की हिम्मत नहीं है, लोगों को पूछ पहले बुलाते हैं,
बड़ी, हाँ, बड़ी, बड़ी, ठीक है, बड़ी दिलचस्प बात है कि गन्ना मंत्री जी जो हैं वो गांव में नहीं जाते हैं, आप लोग जाने नहीं देते।
नहीं जाते जी, खुद ही नहीं जाते, डर है उन्हें कि गन्ने का पेमेंट देना पड़ेगा। क्यों जाएंगे?
जो, जो प्रतिनिधित्व करते हैं, जो प्रतिनिधित्व करते हैं वही जाने से डरते हैं। तो ऐसे प्रतिनिधित्व करते हैं मंत्री जी खुद गांव में जाने से डरते हैं, गन्ना मंत्री खुद गांव में नहीं जा पा रहे। तो इसको लेकर ये बड़ी दिलचस्प बात इन्होंने कही, इन्होंने बड़ी दिलचस्प बात बताई। तो ये बताइए कब से नहीं जा पा रहे, क्या डर किस बात का है?
डर इस बात का है पेमेंट कहां से देंगे? ये खा गए सरकार को, खा गए सरकार को, गन्ना मिल वालों को खा गए,
हमारो ये जो।
हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ बताइए क्या कह रहे हैं आप, बताइए क्या कह रहे हैं।
घर भर गए इनका।
भाई ऐसा है, मिल मालिकों को बना रहे हैं ये, इन, इनका कोई मुद्दा नहीं है। और ये मेरा एक सवाल है बीजेपी वालों से,
लखनऊ में आ जाइए अब। हाँ
हमें ये बताओ, जब प्राइवेट कंपनी है जो है, कंपनियां प्राइवेट कर रहे हैं, जब सरकारी कंपनियों में घाटा है भारत सरकार को, तो प्राइवेट कंपनी खरीद क्यों, प्राइवेट वाले खरीद क्यों रहे हैं? हमें ये मुद्दा है। जब उस चीज़ में घाटा है तो प्राइवेट वाले खरीद रहे हैं, और जब उसमें बचत है तो सरकार बेच क्यों रही उसे? एक बार उनसे सवाल करो इस बात।
ठीक है, तो ये आपका सवाल है। हाँ
अंबानी हर ना जो है मतलब अंबानी हर इसके मतलब देश के सबसे बड़े कोला व्यापारी व्यापारी बन गए और उनके कोला व्यापारी बन तो जो है बिजली खत्म होगी।
ठीक है, ये भी बड़ी दिलचस्प बात इस बार चुनाव में आ रही है कि अडानी अंबानी ना चाहते हुए भी मुद्दा है।
जी देखिए, अगर बात यहाँ पर अभी डिबेट के लिए आए हैं तो ये शोर शराबा ना करें तब बात करे जा, क्योंकि अनावश्यकता का तेज बोल करके तो आवाज़ दबाने का काम करे जा, और आवाज़ दबा करके पिछले सरकार को झूठे कर्म नहीं टल सकते। जहां तक कि सुरक्षा की बात करें और व्यवसाय की बात अभी यहाँ समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता ने की थी और पीछे बैठे कुछ समाजवादी सपोर्टरों ने की थी, तो कहाँ है वो समाजवादी का व्यापार जो 2013 में 2014 में कैराना के अंदर होता था? यहाँ के व्यापारी छोड़ छोड़ के भाग रहे थे क्योंकि चिट्ठियां आया करे थी, 10 लाख रुपए दो वरना बदमाश खत्म होता है। कहाँ गया उस समय की सुरक्षा व्यवस्था जब अपनी बहनों के सम्मान के लिए मरना पड़ रहा था? कहाँ गई वो व्यवस्था?
अगर रास्ते लोक दल आ रहा, ये जो झूठे वादे कर रहे हैं हम
झूठे वादों की वजह से आ रहा। ठीक है, यही मैं जानना चाहता था, यही जानना चाह रहा था। हाँ
देखिए, आपने वो सवाल कर दिया कि सरकार से, बीजेपी से जब कोई काम नहीं होता तो वो जो है दोष पिछड़ पिछले कांग्रेस के सत्तर साल को दे देती है। आप पीछे की बात आप ना करें, आप वर्तमान की बात करें। आज आपको वर्तमान में रालोद की स्थिति का आपको ज्ञान है और जो हमारे Jayant choudhary जी लगातार अपने लोक संकल्प पत्र की घोषणाएं करते जा रहे हैं उससे बौखलाहट में है। क्या किसी गांव में इनका आयोजन हो रहा है? क्या दलित समाज हमारे से नहीं जुड़ रहा? क्या छात्र हमारे से नहीं जुड़ रहे? क्या दलितों के लिए Jayant choudhary जी ने घोषणाएं नहीं की दलित छात्रों के लिए?
समझ गया, आप सर्व समाज की बात कर रहे हैं, ठीक है, सर्व समाज की बात कर रहे हैं। हाँ
भाई साहब मैंने आपको वहां से बुलाया, मैंने बुलाया, आप जब भी तो आए, मैंने बिना बुलाओ तो नहीं आए। भाई साहब हमें कृषि ये कानून है बिल्कुल नहीं चाहते, आप क्यों दो हमें, हमें चाहते ही नहीं बिल्कुल भी, आप अपने कानून ले लो।
लड़का बड़ा, लड़का बड़ा शानदार तरीके से माहौल बना देता है। ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ एक सेकंड इनसे पूछ लेता हूँ एक चीज। हाँ
देखिए, जैसे मेरे भाई ने अभी उसने शिक्षा की बात पूछी तो हाँ उस भाई की बात कर रहा हूँ मैं।
पूछ नहीं रहे हैं, क्रोधित होकर आपसे जवाब मांग रहे हैं।
अब मेरे अपने ज़िले में कम से कम आठ दस इंटर कॉलेज खुले हैं, जीआईसी खुले हैं। रही बात उमेश भाई ने पीपीटी पीपी मॉडल की बात की, चारों तरफ आप देख लें सड़कें बेहतर हुई नहीं हुई, दिल पे हाथ रख के बता दें, पूछे इनसे।
सड़कें बेहतर कर दी, तेल के दाम बढ़ा दिए, क्या चलेगा उस पे?
अरे जब रोड टैक्स लेते हैं तो टोल टैक्स किस लिए लेते हैं?
हाँ हाँ
मेरी बात एक बात बताइए, अगर आपको सेवा सेवा चाहिए,
हाँ,
हमें बताइए, हम पूछना चाहते हैं बीजेपी पर, प्रवक्ता से कौन सी सड़क बनाई उन्होंने, हमें बताइए। जो ये हमने
लखनऊ एक्सप्रेसवे।
ये आपका सुनिए, दिल्ली दिल्ली मेरे भाई, दिल्ली यमुनोत्री किसने बनाया?
आप ही की बात कर रहा हूँ, आप वही बताते हैं।
भाजपा ने। अखिलेश जी के, सुनिए, अखिलेश जी के जमाने में ठेकेदार छोड़ के भाग गया था सड़क को, पूछ ले आप।
आपके जमाने में वापस आ गया।
क्यों बनी नहीं है? हाईवे नहीं बनी पूरी,
चलिए ठीक है, हाँ
वो हाईवे जो इन्होंने बनाया कटमा, एक महीने में जाके उसकी रिपोर्ट लीजिए, सारा
बना नहीं।
ठीक है, हाँ ठीक है,
देखिए एक मिनट, इन्होंने अभी कहा, हमारे जो है बहुत जो है विद्वान है अनुराग भाई, इन्होंने कहा कि हम हमने इतने कॉलेज बनाए। बताइए मुझे इस जिले में कितने डिग्री कॉलेज सरकारी बने, बताइए।
बताइए।
हाँ ये बताइए, बताइए। हाँ नहीं सुनूंगा नहीं, बताइए।
देखिए सुनिए,
हाँ
अच्छा बिना सुने कैसे बताऊंगा?
नहीं पूरी बात बताइए सीधे।
हाँ मैंने आपको अभी भी बताया कि
सवाल क्या था आपका?
मेरे देखिए
डिग्री कॉलेज कितने बने? जवाब यही होना चाहिए।
नहीं, हाँ वही बता रहा हूँ, सेल्फ फाइनेंस और एडिड दोनों और जीआईसी तीनों व्यवस्था बराबर चलेंगी।
गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं,
देखिए
जनता ये सुनिएगा, सुनिएगा, इन्होंने सवाल किया कि यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज कितने बने, वो जवाब दे रहे हैं, आप बताइएगा। ठीक है, हाँ
देखिए गवर्नमेंट कॉलेज अपने जनपद में ऑलरेडी वीवी डिग्री कॉलेज जो
ये कह रहे हैं ऑलरेडी बने हुए हैं, ऑलरेडी बने पड़े हैं। हाँ
यहाँ का जिले का मंत्री है।
भाई एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। देखिए मैंने पहले ही कहा था, मैं पहले ही कहा था मैंने, आप ध्यान से मेरी बात सुनिए आप सब लोग, भाई मेरी बात सुनिए आप लोग, मैं आप एक ध्यान से बात सुनिए, मैं बात इसकी नहीं कर रहा हूँ पीपीपी मॉडल की कि आप अस्पताल पीपीपी मॉडल पे बनाए, आप स्कूल पीपीपी मॉडल पे बनाए।
बोलते रहो तुम, उसे छोड़ दो।
मैं बात कर रहा हूँ कि सरकार ने अपने बिना पीपीपी मॉडल के कौन सी सड़क बनाई, कौन सा डिग्री कॉलेज बनाया। एक मिनट, हमारे क्षेत्र में एक भी सरकार की रोडवेज बस किसी भी ग्रामीण क्षेत्र में जाती हो तो उसका नाम बताएं।
ठीक है, बताइए बताइए।
जी अभी पीबी मेरे भाई उमेश जी डिग्री कॉलेज की बात पूछ रहे, पिछली सरकारें तो रह के चली गई,
पिछली सरकारों से क्या मतलब, तभी वो उन्होंने नहीं किया तभी तो आप सत्ता में आए, तभी तो आप सत्ता में आए, क्योंकि वो नहीं कर पाए।
उन्होंने नहीं करा तब
आप जाने के लिए बैठे, आप फिर जाना चाहते हैं क्या?
हमने करा तभी तो डिग्री कॉलेज बने। हम अगर वो सेल्फ फाइनेंस पे भी है या पीपी मॉडल पे भी है,
पास हुआ था
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
दिवाली का त्योहार आ रहा, किसान को उसका भुगतान कब मिलेगा?
सारी नियुक्तियां
दिवाली का त्योहार आ रहा, किसान कैसे अपना त्योहार मनाए, ये ये पूछिए इन लोगों से।
देखिए होता क्या है, किसानों की, किसानों को लेकर एक बातचीत बताते हैं। किसान पॉलिटिकल पार्टीज के एजेंडे में होता है, किसान पॉलिटिकल पार्टी के मैनिफेस्टो में होता है, हर जगह होता है, लेकिन अगर एक बार ये सत्ता में आ जाते हैं तो नजर नहीं आता। ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है इस देश की। हाँ, रोडवेज बस कहाँ है, डिग्री कॉलेज कहाँ है, पूछ रहे हो।
जी देखिए सुनिए,
गन्ने का भुगतान कब मिलेगा, बड़े सवाल हैं।
गन्ना आप आप गन्ने गन्ना भुगतान जितना हो वो जल्द से जल्द होना चाहिए।
एक बात बताइए कि गन्ना मंत्री यहीं के हैं, गन्ना मंत्री गांव नहीं जा पाते, गन्ना मंत्री भुगतान नहीं कर पाते, मंत्री क्यों है साहब?
बात सुनिए, क्या गन्ना भुगतान का विषय यहाँ तय हो सकता है? आप बताइए।
मुझे ये बताइए कि अगर गन्ना मंत्री अपने गांव में भुगतान नहीं करा सकता, अपने क्षेत्र में भुगतान नहीं करा सकता, तो क्या है?
देखिए पिचानवे हजार करोड़ रुपए पिछली सरकार का भुगतान भाजपा सरकार ने किया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, ठीक है,
जो क्षेत्र है, इस जिले में गन्ना मंत्री का मिल जो है पेमेंट में सबसे पीछे है।
ठीक है। ये बड़ी दिलचस्प बात है कि गन्ना मंत्री यहीं के हैं और ना तो गन्ना भुगतान होता है, ना ही वो गांव में जा पाते हैं। हाँ
जो इनके फेवर की बात करते हैं वो मीडिया अच्छी है, जो इनके फेवर की बात नहीं करती वो गोदी मीडिया। समाजवादी के नेता कह रहे हैं कि दुआओं से वैक्सीन नहीं लगवाई, जब ये अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात नहीं मान रहे हैं तो ये जनता को कैसे समझाएंगे? आप
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ।
इनके पास सिर्फ मुद्दे हैं हिंदू, मुस्लिम, तालिबान और पाकिस्तान, इसके अलावा इनसे पूछ लो कुछ हो इनके पास।
तो आप इसी में तो फंसते हैं। हाँ,
सुनो, अरे सुनो, अरे सुन लो भाई साहब, इन पर पांच काम गिनवा दो, किसानों के लिए क्या करें, मैं बैठा हूं, पांच काम गिनवा दो।
एक काम नहीं गिनवा उन्होंने पांच मुद्दों में शुरुआत में। हाँ बताइए,
मैं एक आपको स्लोगन के साथ अपनी बातें खत्म करूंगा कि uttar pradesh में भाजपा धर्म के नाम पे, बहन जी आपको जाति के नाम पे, और आपको सपा भी जाति के नाम पे, यानी हम जनता के नाम पे।
आप किसके नाम पे?
आप बताइए कि कांग्रेस ने एक भी, एक भी वक्तव्य चुनाव में कभी भी जाति का नाम लिया है? आज लोग ब्राह्मण आपको रैली कर रहे हैं, हमने छह छह ब्राह्मण मुख्यमंत्री दिए हैं, कभी कहा? कभी कहा? नहीं कहा। हम जाति की बात करते ही नहीं।
अभी तो कह दिया, अभी तो कह दिया, अभी तो कह दिया। चलिए रुकिए, अभी तो ना कह के भी ना कहा कर। एक एक लास्ट लास्ट कमेंट लेंगे, फिर इसके बाद कर रहे हैं, ठीक है। लास्ट लास्ट कमेंट, हाँ बताइए आप।
पूछिए तब तो बताएं।
मैं ये बताना आपसे पूछना चाहता हूँ, ये बताइए कि कांग्रेस पार्टी जो है, आपको नहीं लगता कि अब जब महिलाओं को लेकर बातचीत है कि 40% जो टिकट्स हैं वो महिलाओं को दी जाएंगी, ठीक है, लेकिन ये बिल्कुल लास्ट मूव नहीं है, बहुत आखिर में नहीं आया, चुनाव सर पर है, आपको लगता है इसका फायदा हो सकता है?
सुनिए, फायदा और नुकसान से परे इसको हमको देखना चाहिए। हमको यह देखना चाहिए कि जब तक महिलाओं का पार्टिसिपेशन समाज में अगर चालीस परसेंट है, पचास परसेंट होता है, तो उनके रहने के लिए वो चीज़ें मुसीफ होती हैं। राजनीति में यह एक आपको भले इसके चुनाव के जीतने हारने से छोड़िए, इसका प्रभाव
जीतना हारना आपका वो नहीं है, जीतना हारना नहीं है।
सुनिए पहले, सबसे दबाव पड़ेगा सारे पॉलिटिकल पार्टियों पे।
देखिए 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 क्या है, देखिए क्या है, अभी प्रदेश की जनता को, इस देश को ये सोचना पड़ेगा। एक बहुत सारे लुटेरे आज़ादी से पहले आए और चौहत्तर साल से देश को लूटा जा रहा है। एक एक लुटेरा आया था महमूद गजनवी, नहीं नहीं आप सुनिए पूरी बात को।
आप उनसे लड़ने आए हैं, पूरी बात नहीं, जल्दी जल्दी बताइएगा। हाँ
एक महमूद गजनवी लुटेरा आया, उसने सत्रह उसने सत्रह बार आक्रमण किया। चौहत्तर साल में पंद्रह बार इस देश में पार्टियों को राज करने का मौका मिला। अब ये सोलहवीं बार है, जनता को सोचना पड़ेगा ये लूट क्यों हो रही है। ये लूट को रोका जा सकता है, आम आदमी पार्टी इस लूट को रोक सकती है।
ठीक है, ठीक है, हो गया आपका, ठीक है। आपसे यहाँ पर जनता का जो क्रोध है वो आपने देख लिया, जनता के जो सवाल थे वो तमाम सवाल थे, एक का भी आपने सीधा जवाब नहीं दे सके आप।
आप कैसे जवाब चाहते हैं? आपने जो जो बिंदु
नहीं, जनता अगर संतुष्ट हो जाती है आपके जवाबों से तो जवाब हो जाता वो।
देखिए, रही बात मेरे इन भाइयों की, 2022 का चुनाव भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ सरकार वापसी करेगी और विकास के मुद्दे पे चुनाव होगा और सुरक्षा और सम्मान के मुद्दे पे चुनाव होगा। Yogi जी, Yogi जी के नेतृत्व, Yogi ji के नेतृत्व में चुनाव होगा और बेहतरीन तरीके से सरकार वापसी करेगी।
ठीक है साबित मलिक साहब, ठीक है ठीक है ठीक है। साबित मलिक साहब ये कह रहे हैं कि इनको पूरा भरोसा है, फुल कॉन्फिडेंस के साथ ये कह रहे हैं कि हम तो सत्ता में वापस आने वाले हैं। ये अलग चीज़ है कि किसान जो अपनी समस्याओं को लेकर बॉर्डर पर डटे हैं, तमाम जगह पर हैं, सवाल हजारों हैं। यहाँ पर Shamli में जब हम आज काम कर कार्यक्रम कर रहे हैं, यहाँ पर सवाल हजारों हैं, लेकिन उसके बावजूद ये पूरे तरीके से भरोसे के साथ कह पा रहे हैं।
कविंदर जी, इन लोगों ने जो किसानों से वादा किया था वे वादे पूरे नहीं किए और किसानों को धोखा देने का काम किया है। किसानों के पास इस लोकतंत्र में दो ही रास्ते हैं। नंबर एक रास्ता आंदोलन का रास्ता है, जो किसान पिछले 11 महीने से आंदोलन कर रहा है, और दूसरा रास्ता हमारे पास बचता है वोट की ताकत का। या तो ये आंदोलन से मानेंगे, नहीं तो इनको वोट की चोट से जवाब दिया जाएगा।
ठीक है, वोट की चोट से आप जवाब देंगे। ठीक है, आप ये बताइएगा, ठीक है, आपके पास इस बार एक अच्छा मुद्दा आपके हाथ लगा है कि किसान आपके साथ आ गए हैं। Kisan Andolan जो है एक बड़ा प्रभावी मुद्दा है, इस समय प्रदेश में सबसे ज्यादा बोला और बात करे जाने वाला मुद्दा इस बार बन के निकला है। ऐसे में आरएलडी आपके साथ है, आरएलडी के पास पूरा एक कोर वोटर है, पश्चिमी uttar pradesh की बात करें तो, तो आपके हाथ में तो सब कुछ है।
पहली तो बात यह है कि किसान हमारे हाथ में नहीं लगा, हम खुद किसान हैं। हमारी समाजवादी पार्टी किसानों की ही है, नंबर एक बात तो ये। पिछली समाजवादी सरकार में किसानों को कोई भी योजना हो सबसे ज़्यादा हमने दी। हमारे नेता माननीय मुलायम सिंह किसानों के पक्ष में सबसे ज़्यादा वो रहते थे। दूसरी बात, इन्होंने किसान बेच दिया, किसान की ज़मीन बेच दी बीजेपी वालों ने। इन्होंने बस, ट्रेन, स्टैंड और सब कुछ बेच दिया। महिलाओं के मुद्दे पा जाओ, महिलाओं के साथ सरेआम बलात्कार हो रहा, सरेआम गोली। नहीं नहीं, मैं युवाओं की तरफ देख रहा, ऊर्जा भरती है युवाओं से, समझ रहे हैं आप। इन्होंने किसी भी कार्य को पूरा नहीं किया।
चलिए ठीक है, आप पर आगे बढ़ते हैं, आरएलडी के पास आते हैं। ये बताइए कि ठीक है, इस बार आप जो हैं एक बार ताकत के साथ, पूरी जोश के साथ चुनाव में मैदान में हैं और लड़ने जा रहे हैं। आप सपा के साथ हैं, चुनाव संपन्न होते हैं, आप गठबंधन आपका जीत जाता है, लेकिन अगर कोई जुगत, कोई गणित लगता है तो ऐसा संभव है कि जयंत साहब भी मुख्यमंत्री के दावेदार हैं, मुख्यमंत्री की कुर्सी के। गंभीर सवाल है।
देखिए, मुख्यमंत्री की कुर्सी के बाद
देवगौड़ा साहब प्रधानमंत्री बन सकते हैं तो Jayant choudhary साहब मुख्यमंत्री बन सकते हैं,
देखिए मुख्यमंत्री की कुर्सी तय करना दोनों राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्षों का काम है, इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। मैं वो उन लोगों को तय करना है, उन दोनों हमारे राष्ट्रीय अध्यक्षों को तय करना है, दो, दो, दोनों काबिल हैं।
मतलब विकल्प खुले हैं।
मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि किसान के मुद्दे पे सीएसी की रिपोर्ट के अनुसार गन्ना मूल्य भुगतान में जो है गन्ना लागत में बढ़ोतरी हुई छियालीस रुपए की, लेकिन भाव बढ़ा मात्र पच्चीस रुपये, मतलब पाँच पैसे किलो, पाँच वर्ष में पाँच पैसे किलो। अब मैं आपको भाजपा की हालत बता दूं, कोरोना खत्म, कोरोना आता है तो गैस सिलेंडर खत्म, बिजली जाती है तो कोयला खत्म, किसान फसल की बुआई करता है तो खाद खत्म।
सड़क पर निकले तो तेल खत्म। हाँ ठीक है, आगे बताइए। हाँ
देखिए, बहन बहन कुमारी मायावती जी ने पश्चिम uttar pradesh में शामली को अलग जिला बनाया और चालीस रुपए सबसे ज्यादा बढ़ाए थे किसान के, तो बहन जी के शासनकाल में बढ़े थे।
पैंसठ रुपए बढ़ाए थे, पच्चीस।
ठीक है, कितने? अरे अरे, आपके बताने पड़ रहे हैं। हाँ,
चालीस रुपए जो एकदम बढ़े थे, पच्चीस रुपए फिर बढ़े। तो सबसे बढ़िया शासन यूपी में, सबसे बढ़िया शासन यूपी में रहा तो बहन जी का रहा, ना किसी प्रकार का कर्फ्यू रहा।
अगर आपका अगर आपका अगर आपका सबसे बढ़िया शासन रहा यूपी में तो आरएलडी आज आपके साथ क्यों नहीं आ गई?
देखिए, आरएलडी हमारी साथ है, आज भी है।
आरएलडी आपके साथ, इनके साथ हैं आप,
बात सुनो, आरएल आरएलडी
आप इनके साथ हैं, आप इनके साथ बैठकर चाय नाश्ता कर रहे हैं और रात का खाना इनके साथ चल रहा है।
देखिए देखिए मेरी बात सुनिए, किसान के मुद्दे पर यदि कोई भी सरकार हमारा सहयोग करेगी हम उनका स्वागत करेंगे।
ठीक है, चलिए ठीक।
साथ है, सब साथ है, यहाँ सब भाईचारा बना हुआ है।
पिछली बार साथ आए थे, बात नहीं बन पाई थी आपकी और आपकी। ठीक है, वो देखिए, वो तो सीधे बिल्कुल रखना ही नहीं आपको अपने साथ।
ये हमने इन्हें मान सम्मान दिया, हमने इन्हें मुंह मांगी सीटें दी, हमने अपने वोटों का बंटवारा करा, लेकिन इनके अंदर गद्दारी का लकब है और ये गद्दारी बार बार दिखाते हैं।
वो आपसे प्रेम जताना चाहते हैं, आप उनसे कह रहे हैं गद्दार है। हाँ,
ये, ये गलत शब्द है, हम मैं इसका लोकतांत्रिक उस संवैधानिक शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा। मैं भाईचारे की बात करूंगा, बंधुता की बात करूंगा।
वो नहीं आपसे भाईचारा निभाना चाहते, वो मना कर रहे हैं। आपने उनको नुकसान पहुंचा दिया, उनके सीटें कम करवा दी। हाँ
भाई देखिए
नफरत की दीवार नहीं
नहीं, देखिए लास्ट बार एक आखिरी आखिरी टेक है, सुरेश राणा जी जो यहाँ के मंत्री हैं उनके लिए कुछ कह दीजिए।
भाई, देखो भाई, यहाँ भ्रष्टाचार, अरे एक मिनट एक मिनट, अरे रुक तो ले लियो तुम दस का लियो जब।
एक अच्छा, एक शामली की, एक शामली की बड़ी शानदार चीज है कि यहाँ बोलने वाले बहुत ज्यादा हैं, सब बोलना जानते हैं यहाँ पर, ये ताकत है, ये अच्छी चीज है। हाँ
एक सवाल बीजेपी के प्रवक्ता से एक सवाल है कि इन्होंने जो है विधायकों का, सांसदों का भत्ता इनकी सरकार में लगातार बढ़ता आया, और जब इनके प्रवक्ता संबित पात्रा से सवाल किया गया कि इनका भत्ता क्यों बढ़ाया जा रहा, तो उनका एक जवाब था कि ये देश की सेवा करते हैं। तो क्या देश की सेवा किसान और
ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप जो कह रहे थे आप बताइए। हाँ
देखिए सुरेश राणा मंत्री है हमारे जिले से, ये हमारे जिले के लिए बहुत शर्म की बात है। हमारे तीन गन्ना मिल है, इनमें पेमेंट बकाया है, जबकि मुजफ्फरनगर के मिलों का भी पेमेंट हो लिया बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमारे मिल ये ऐसे है जो यहाँ पेमेंट नहीं हुआ। या एक मिनट
ठीक है, ये, ये शामली की ये, हाँ।
पूरी तो होने अरे एक अरे एक मिनट थम थम जाकर तेरे थोड़े भेज देता हंगा, इतना हंगा ऐसा है। देखिए यहाँ हमारे यहाँ आज से तीन साल पहले एक अधिकारी आए थे जो यहाँ के डीएम रहे, मैं वैसे बताना चाह रहा है सरकार के प्रति, उनके पास सत्ता के किसी भी एमएलए मंत्री की एंटी नहीं होती थी। एकदम जो जनता के आदमी थे, चाहे वो गन्ने की बात हो, बिजली की बात हो, किसी की बात हो, एकदम बुला के तुरंत रगड़ा उठाते थे और किसानों की सब समस्याओं को पूरा करते थे।
चलिए ठीक है, तो Shamli में जो सबसे जो दिलचस्प बातें आज निकलकर सामने आई वो ये थी कि यहाँ की जो जनता है काफ़ी जागरूक है, बोलना जानती है, चुप रहना नहीं समझती। ठीक है, इसके साथ ही एक और चीज़ यहाँ पर यह है कि यहाँ के जो मंत्री जी हैं, जो खुद गन्ना मंत्री हैं, जो खुद गन्ना मंत्री हैं, वो खुद अपने गांव नहीं जा पाते और लोगों का कहना है कि जैसी जानकारी दी गई कि भुगतान भी अभी तक नहीं हो सका। बाकी आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए, जनता का भी बहुत बहुत शुक्रिया। आखिरी समय पर एक बात कहना चाहूँगा, ठीक है, तो आज हम लोग मौजूद थे जी नहीं तो आज हम लोग मौजूद थे यहाँ Shamli में।
धन्यवाद।
Shamli में हमने कार्यक्रम किया, यहाँ लोगों से जानने की कोशिश की, बातचीत की और नेताओं से भी बातचीत की और ये हमें पता लगा कि यहाँ पर जो माहौल है वो काफ़ी गर्म है और माहौल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इसमें स्थिति जो है वो चुनावी हो चुकी है। तो ऐसे में आज का कार्यक्रम यहीं पर ख़त्म करते हैं। इसके साथ ही अगली विधानसभा जाएंगे जहां से अगला कार्यक्रम करके, तब तक के लिए आप देखते रहिएगा News World India. समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं वो वैक्सीन नहीं लगवाते, वो दुआ लगवाते हैं। कहाँ बिकती है, कितने की बिकती है, ये मतलब आप गलत हैं। इतने लोग मरते रहे, आपने इन्होंने नहीं बताया कि दुआ कैसे मिलेगी।
इनकी वजह से तो मरी रहे।
जनता मुकदमे लगाती है, मुकदमे लगाती है, लगने दीजिए। मुकदमे किस पे नहीं लगे भैया? गांधी जी जेल गए, भगत सिंह तो फांसी पर चढ़ गए। दुआ को एक और बार थोड़ा और फेंक कर मारिए तेज से, कहीं सत्ता में आ जाए। साइंटिस्टों को छुट्टी पर भेज देंगे, दुआ खर खूब बिकती है, पांच दिन में तो सबूत मिटा के फेंक दिए जाते हैं।
फिर इस बात का है पेमेंट कहां से देंगे?
कहाँ गया उस समय की सुरक्षा व्यवस्था जब अपनी बहनों के सम्मान के लिए मरना पड़ रहा था?
मंत्री जी को धरना देना पड़ रहा, किसके खिलाफ धरना, किसके खिलाफ धरना दे रहे हैं?
इनके पास सिर्फ मुद्दे हैं हिंदू, मुस्लिम, तालिबान और पाकिस्तान।
भाई साहब इन पर पांच काम गिनवा दो, किसानों के लिए क्या करें, मैं बैठा।